हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में इस प्रकार के समीकरणों को हल करना सीखेंगे। समीकरण है कि दो संख्याओं का योग बारह है, यानी कोई भी दो संख्या है जिनका जो सम है यानी जो टोटल है वो कितना है, ट्वेल्व है, बारह है, और उनका गुणनफल, उनका जो प्रोडक्ट है ना वो कितना है, थर्टी फाइव है। यानी कोई भी दो संख्या आपके पास हो सकती है। एग्जाम्पल के लिए मान लो पहली संख्या आपके पास एक्स है और दूसरी संख्या आपके पास वाई है, तो वो कह रहा है कि इन दोनों को अगर आप जोड़ दो तब तो जोड़ कितना आना चाहिए, बारह, और अगर इन दोनों को आप मल्टीप्लाई कर दो तो कितना आना चाहिए आपके पास, थर्टी फाइव आना चाहिए। अब बताइए वो दोनों संख्याएं क्या क्या है। अब भाई हो सकता है दोनों संख्याओं में पहली संख्या दस हो जाए और दूसरी संख्या दो हो जाए। देखो जोड़ने पर तो दस और दो बारह हो गया, लेकिन इनको गुणा करने पर पैंतीस नहीं हो रहा, तो दस और दो तो नहीं हो सकता। इसी प्रकार से आप नौ और तीन भी ले सकते हो। नौ और तीन कितने होते हैं, बारह होते हैं, लेकिन गुणा करने पर नौ तीन सत्ताईस होते हैं, पैंतीस नहीं होते हैं। तो इस तरह से अपना अंदाज़ा लगा लगा के निकालेंगे तो आंसर तक पहुंचने में हमें काफ़ी समय लग सकता है। तो इसका जो तरीका है उस तरीके से हम इसको हल करेंगे। तो एक जो समीकरण होता है उसको किस प्रकार से हल किया जाता है वो आज हम यहाँ पर सीखने वाले हैं। तो आपको कोई भी दो संख्या दे रखी है, कोई भी दो संख्या दे रखी है, अगर उनका जो टोटल है ना, उनका जो सम है या उनका जोड़ है वो अगर आपको दे रखा होता है, तो ध्यान देने वाली बात यही है कि एक संख्या जैसे बारह है, बारह में से मैं कहूँ कि पहली संख्या जो है वो आपकी बेटा दस है, तो सीधी सी बात है दूसरी संख्या क्या होगी, बारह में से दस को कम कर दिया जाएगा, ऐसे तो बनेगी ना। यानी पहली संख्या अपन लेते हैं, टोटल बारह है, बारह में से दस दे दिया तो पीछे कितना बचेगा, इसमें से जो दे दिया उसको कम कर दो, तो बारह माइनस दस बराबर कितना जाएगा, दो आ जाएगा, यानी दस और दो बारह। यहाँ पर तो आपको बड़ी आसानी से समझ में आ गया, लेकिन बात चलेगी जब चर के लिए। अब मैं कहूँगा कि पहली संख्या अक्स है तो दूसरी संख्या क्या बनेगी, तो आप कहोगे अब सर दूसरी संख्या का तो पता नहीं। तो देखो पहली संख्या दस थी तो टोटल में से दस घटा दिया तो दूसरी संख्या आ गई। उसी प्रकार से हम पहली संख्या को अक्स ले लें तो दूसरी संख्या क्या आएगी, बारह माइनस, क्योंकि दस को अक्स का ना, तो बारह में से इसको कम कर दो तो बारह माइनस अक्स आ गई दोनों संख्या। तो ऐसे आपको दो संख्या यहाँ पर लेट कर लेनी है, मान लेनी है। तो माना पहली संख्या, माना पहली संख्या बराबर अक्स, अतः पहली संख्या का पता चल गया ना, तो अब अपन लिखेंगे यहाँ पर अतः दूसरी संख्या। अब दूसरी संख्या क्या बनेगी भाई, पहली संख्या अक्स है, दो संख्याओं का जोड़ बारह था, बारह में से अक्स का हमें पता चल गया तो पीछे कितना बचा ये इसमें से कम कर दो, यानी बारह माइनस एक्स।
ये बात तो आपकी समझ में आ गई होगी। भाई बारह में से अगर मैं पहली संख्या पाँच ले लेता तो दूसरी संख्या कैसे निकलती, पाँच को इसमें से घटाना पड़ता, माइनस करना पड़ता। तो हमने पहली संख्या क्या ली है, एक्स, तो एक्स को इसमें से घटा देंगे, तो ये हमारे पास दोनों नंबर आ गए। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बोल रहा है कि उनका गुणनफल बत्तीस है, यानी दोनों संख्याओं का गुणा कितना है, ये बत्तीस नहीं पैंतीस है, थर्टी फाइव है, यानी ये पहली संख्या है और ये दूसरी संख्या है। अगर इन दोनों संख्याओं को हम क्या कर दें, गुणा कर दें, तो वो किसके बराबर आएगा, पैंतीस के बराबर आएगा ना, तो इनको हम गुणा कर देते हैं। तो पहली संख्या तो है एक्स, इसको गुणा करेंगे हम दूसरी संख्या से, और दूसरी संख्या है बारह माइनस एक्स, यहाँ गुणा का निशान है तो इसके लिए ब्रैकेट लगाना ही पड़ेगा। तो ये पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर कितना हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। बस अब इसको हल कर लेना है। तो पहले तो ये जो अक्स है ना वो बारह से गुणा हो जाएगा, और फिर ये वाला अक्स है ना वो माइनस के अक्स से भी गुणा हो जाएगा। अक्स गुणा बारह बराबर कितना होगा, बारह अक्स आ जाएगा। अब अक्स को अक्स से ही गुणा करेंगे, ये वाला अक्स प्लस का है ये वाला माइनस का है, और प्लस को माइनस से गुणा करेंगे ना तो माइनस ही आएगा, और अक्स इंटू अक्स हो गया यहाँ पर अक्स स्क्वायर बराबर कितना है, पैंतीस। अब ये अक्स के साथ देखा जाए तो dvighat samikaran बन गया, यानी यहाँ पर अक्स की कितनी घात दिखाई दे रही है, दो घात दिखाई दे रही है, और अक्स की जब दो घात होती है तो उसको हम dvighat samikaran कहते हैं। इस समीकरण को हम थोड़ा सही करें तो जो dvighat samikaran होता है उसका मानक रूप होता है A x square plus B x plus C बराबर जीरो, यानी हम बराबर में जीरो रखना चाहेंगे। तो पैंतीस को आप अंदर की साइड लेकर के आएंगे ना तो इसकी स्थिति बनेगी बारह एक्स माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस का थर्टी फाइव, प्लस का पैंतीस था अंदर आएगा तो माइनस का हो जाएगा बराबर में जीरो। नियम के अकॉर्डिंग जो बड़ी घात होती है ना उसको आगे रखा जाएगा। यहाँ पर एक घात है चर की और यहाँ पर चर की घात कितनी है, दो, तो दो घात आगे जाएगी, एक घात पीछे, यहाँ तो पावर है ना वो जीरो है क्योंकि इसके पास तो चर है ही नहीं ना। तो एक्स स्क्वायर को हम आगे रखेंगे इसे, माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का बारह एक्स और माइनस का पैंतीस। अब कई बच्चों की ये भी समस्या होती है कि इनका चिन्ह क्यों नहीं बदला, भाई ये आगे चला गया ये पीछे आ गया तो इनका चिन्ह क्यों नहीं बदला। चिन्ह तब बदलता है जब नंबर या कोई संख्या होती है वो इस बराबर के चिन्ह को पार करती है। अब यहाँ पर गौर से देख लो कि ये जो एक्स स्क्वायर था पहले भी बराबर के इधर था, अब भी बराबर के इधर है, तो इसके चिन्ह में कोई बदलाव नहीं होगा। ये प्लस का था प्लस का, देखो सेम चिन्ह है। लेकिन अब एक चीज़ का और ध्यान देना है कि हमेशा आप गुणनखंड इसका यहाँ पर भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको आसान तरीका ये बताऊंगा कि एक्स स्क्वायर को आप हमेशा प्लस का रखिए, एक्स स्क्वायर को हमेशा आप किसका रखिए, प्लस का रखिए, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। बाकी आप इसको ऐसा भी कर सकते हो। तो इसको प्लस का रखने के लिए हम क्या करेंगे, ये जो कंप्लीट समीकरण है ना इसका हम चिन्ह बदल देंगे। चिन्ह बदलने के लिए जो माइनस का एक्स स्क्वायर था वो प्लस का हो जाएगा, जो प्लस का था वो माइनस का हो जाएगा, और जो माइनस का था ना वो प्लस का हो जाएगा। बस इतना इसमें बदलाव आपको कर देना। इतना बदलाव करने के बाद में आपको इस बीच वाले पद को दो ऐसे पार्ट में तोड़ना है कि इनको वापस मिलाएं तब तो इतना का इतना ही, और उनको गुणा करें तो इन दोनों के बराबर आए। बस इतना आपको यहाँ पर काम करना है। तो इस बारह के टुकड़े करने के लिए आप बारह के कितने टुकड़े कर सकते हो, तो गौर से देखिए बारह के मैं टुकड़ा कर सकता हूँ, छः और छः भी बारह होते हैं, लेकिन छः को छः से गुणा करने पर पैंतीस नहीं आ पाएगा। लेकिन अगर बारह के टुकड़े में कर दूँ ऐसे सात और पाँच, सात और पाँच बारह ही होते हैं ना, लेकिन इन दोनों को अगर अपन गुणा भी करेंगे ना तो सात पंजे पैंतीस भी आ जाएगा। तो इसलिए ये जो बारह अक्स है इसके दो टुकड़े आप करेंगे, एक तो सात और एक पाँच। अब गौर करने वाली बात यह है कि बारह अक्स किसका था, माइनस का था ना, तो इसलिए जो सात है ना वो भी माइनस का लिखना पड़ेगा और पाँच भी माइनस का लिखना पड़ेगा, पर इसके साथ अक्स भी तो था, तो आप लिखेंगे माइनस का ही सात अक्स और माइनस का ही पाँच अक्स। इन दोनों का जो रिजल्ट है ना वो आपको क्या देखने को मिलेगा, माइनस का बारह अक्स। तो ये जो आपका बारह अक्स है ना इसकी जगह आपको लिखना माइनस का सात अक्स और माइनस का पाँच अक्स। तो एक्स स्क्वायर माइनस का लिखेंगे हम यहाँ पर सात एक्स और माइनस का हम लिखेंगे यहाँ पर पाँच एक्स और प्लस का आ जाएगा आपका thirty five is equal to zero. अब आप क्या करेंगे, पहले इन दोनों में से और बाद में इन दोनों में से हम कॉमन निकालेंगे। एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स में से कॉमन को निकले, कॉमन का मतलब जो ऐसा नंबर या ऐसा चर जो दोनों के पास हो या जिसका दोनों में पूरा पूरा भाग जा सके, और वो बड़े से बड़ा होना चाहिए। एक बार भाग देने के बाद में एक के अलावा और कोई भी संख्या आपके पास होनी नहीं चाहिए। तो इसमें से एक्स निकल जाएगा, दोनों के पास एक्स है। संख्या में यहाँ पर एक है, यहाँ पर संख्या में सात है, तो सात और एक में से एक ही निकलेगा तो कोई मतलब नहीं निकलेगा। हाँ, तो अब देखो क्या बचा, एक्स बाहर निकाला तो इसका आपको इसमें भाग लगाना है। यहाँ पर थी एक्स की पावर दो और एक पावर आपने बाहर निकाली तो यहाँ पर एक पावर रह गई। फिर प्लस माइनस हो गया minus, plus minus minus, x का भाग आप सात एक्स में लगाओगे ना तो एक्स एक्स कट जाएगा, एक्स एक्स मतलब सात एक्स का मतलब ऐसे सात गुना एक्स, और इसमें भाग आप एक्स का लगाएंगे इस बाहर वाले का, तो ये इसको काटेगा तो सात बच गया ना, इसको यहाँ लिख देना है। अब यहाँ पर जो भी चिन्ह अगर माइनस है तो माइनस लाओगे, प्लस है तो प्लस लाओगे, तो ये माइनस यानी इस साइन को आपको चेंज नहीं करना। पाँच और पैंतीस दोनों में अगर गौर से देखा जाए तो पाँच का भाग यहाँ भी जाता है, पाँच का यहाँ भी जाता है, तो पाँच बार आ सकता है। अक्ष यहाँ पर है लेकिन यहाँ पर नहीं है तो अक्ष बाहर नहीं आएगा। माइनस माइनस प्लस हो गया, पाँच ने पाँच को काट दिया तो कौन बच गया, अक्ष, क्योंकि हम इसका भाग लगाएंगे ना, भाग लगाएं तो माइनस से माइनस कटेगा, पाँच से पाँच कटेगा तो अक्ष आ जाएगा। फिर माइनस प्लस माइनस, अब पाँच का भाग पैंतीस में लगाओ कितने बार जाएगा, सात बार। अब ऐसे गुणनखंड की एक पहचान ये और होती है कि इनकी ये जो ब्रैकेट बनते हैं ना लास्ट में, ये दोनों ब्रैकेट सेम होते हैं, एक जैसे होते हैं, कोई भी बदलाव नहीं होता, चिन्ह का भी बदलाव उनमें नहीं होता है, तो समझ जाना कि आपका गुणन करना ना वो एकदम सही है। तो यहाँ से आप एक्स माइनस सात को कॉमन निकालेंगे, जो सेम था उसको हमने कॉमन निकाल लिया। अब पीछे कौन बच गया, यहाँ पर तो प्लस का अक्स रह गया और यहाँ पर माइनस का पाँच रह गया, is equal to zero. अब इन दोनों का गुणा है ना वो जीरो के बराबर है, तो यहाँ से रिजल्ट क्या निकलेगा भाई, या तो ये वाला ब्रैकेट जीरो के बराबर होगा या ये वाला जीरो के बराबर होगा, नहीं तो जीरो आ नहीं सकता ना। तो आप लिखेंगे या, या तो आप लिखेंगे एक्स माइनस सात बराबर जीरो। अब माइनस का सात वो बाहर निकाल देंगे तो प्लस का सात हो जाएगा, तो यहाँ पर जो एक्स है ना इसकी वैल्यू कितनी आ गई, सात। या दूसरा जो ब्रैकेट है वो है एक्स माइनस पाँच, इसको जीरो के बराबर रखेंगे, इसको बाहर निकालेंगे तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, पाँच। समझ गए? तो एक्स की वैल्यू सात भी आई और एक्स की वैल्यू यहाँ पर पाँच भी आई है। अब एक्स कौन था, पहली संख्या। अब गौर से देखना, पहली संख्या कितनी है एक्स, तो दूसरी कितनी है बारह माइनस एक्स। अब एक्स की वैल्यू तो हमारे पास आ गई कितनी, सात और पाँच। तो अगर हम कहें पहली संख्या, फर्स्ट संख्या बराबर सात, तो सेकंड संख्या कितनी होगी बताइए। सेकंड संख्या थी बारह में से इसको कम कर दो यानी कि पाँच। या अगर फर्स्ट संख्या हमारी कितनी है, पाँच है, तो उस स्थिति में सेकंड जो संख्या है ना वो बारह में से पाँच कम कर दो, कितनी हो जाएगी, सात। तो वो दोनों संख्याएं क्या थी, सात या पाँच या पाँच या सात, क्योंकि सात और पाँच को जोड़ेंगे तो भी बारह आएगा और सात और पाँच को गुणा करेंगे तो भी पैंतीस आएगा। यही हमारा क्वेश्चन था। ये ऐसी दो संख्याएं बता दीजिए जिनको जोड़ने पर बारह आते हो और गुणा करने पर पैंतीस आते हो। तो इस तरह से हम समीकरण की सहायता से उन दोनों संख्याओं को प्राप्त कर सकते हैं। क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।